Hello everyone, welcome back to Richa's Manor.
दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही tasty एंड हेल्दी नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बनता है मसूर की दाल से। इसको आप सुबह एंड शाम किसी भी टाइम स्नैक्स की तरह चाय के साथ ले सकते हो। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं।
अगर आज का मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसको हिट कर दीजिएगा और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगी और ये बिल्कुल फ्री है।
तो आज की जो रेसिपी है इसको हम बोलते हैं बफौरी और वो बनती है मसूर की दाल से। तो यहाँ पर एक कटोरी मसूर की दाल मैंने रात में भिगो कर रख दी थी, ये धुली मसूर की दाल है और इसके बाद इसको हमें पीस लेना है मिक्सी के जार में डालकर। तो यहाँ पर मैंने इसको मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसके साथ ही कुछ मसाले और ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने चार से पाँच लहसुन, एक इंच का टुकड़ा अदरक का और एक हरी मिर्च ले ली है। तो लहसुन और हरी मिर्च को हम इसी तरीके से इसके अंदर डाल देंगे और अदरक जो है इसको हम थोड़ा सा कूट कर डालेंगे, जिससे कि आसानी से पिस जाए, ऐसा ना हो कि इसके पीसेस इसके दाल के अंदर पड़े रह जाएं। तो इसको हमने अच्छे तरीके से कूट लिया है और इसके बाद इसको ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हींग, एक चौथाई छोटा चम्मच red chilli powder, half teaspoon amchur powder, half teaspoon garam masala और वन टीस्पून इसमें हम डालेंगे नमक। तो ये सारी चीज़ें डालकर इसको हमें ड्राई ही पीस लेना है, इसमें ज़रा सा भी पानी ऐड नहीं करेंगे। इसको बहुत ज़्यादा ना ही बारीक करना है और ना ही बहुत ज़्यादा हमें इसको दरदरा रखना है। तो मीडियम इसको पीस लें और ये आप देख सकते हो कि मैंने इसको बिना पानी डाले पीस लिया है। मसाले हमने इसमें पहले ही ऐड कर दिए थे। इसके अंदर बस हमें एक से दो चीज़ें और ऐड करनी हैं। उसमें आता है ये अनियन, जो एक छोटा अनियन मैंने लिया है और एकदम बारीक चॉप करके इसको ले लिया है। साथ ही इसमें थोड़े से कटे हुए हरे धनिया के पत्ते ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही यहाँ पर एक और इंग्रेडिएंट है, वो है खाने वाला सोडा। तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच चुटकी यानी four to five pinch of baking soda ले लिया है और उसको भी इसके अंदर डाल के अच्छे से घुमा लेंगे, फेंट लेंगे, जिससे कि दाल अच्छे से फूल जाए और जब इसको हम स्टीम देंगे तो ये बहुत ही अच्छे फूले फूले से बफौरी बनकर तैयार होएगी। तो बस हमारा मिक्सचर तैयार है और अब इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे एक जाली के ऊपर, जो स्टील की जाली होती है घर में, इसको ले लीजिए और इसके ऊपर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लीजिए अच्छे से हर तरफ। और इसके बाद जो दाल हमने पीस कर रखी है उसे छोटे छोटा सा पोर्शन लेते हुए हम इसके ऊपर डालते जाएंगे। हाथ से आप कर सकते हो, चाहो तो आप इसको स्पून से भी कर सकते हो। थोड़ा थोड़ा सा गैप देते हुए इसको पूरी जाली पर आप इसको बिछा लीजिए।
तो यहाँ पर हमने बफौरी को जाली के ऊपर डाल लिया है और यहाँ मैंने दूसरी तरफ पानी भी उबलने रख दिया था एक भगोने में। तो इस तरीके से जाली को उबलते पानी के भगोने पर रख देंगे और एक प्लेट से ढक देंगे। इसको हमें कम से कम आठ से दस मिनट के लिए स्टीम करना है और इसके बाद चलिए हम इसको चेक कर लेते हैं। तो इसको मैंने नाइफ़ डालकर चेक किया है तो नाइफ़ बिल्कुल ही क्लीन बाहर निकल गई है, इसका मतलब ये अच्छे से पक गया है। तो अब इसको हम एक से दो मिनट ठंडा होने के लिए रख देंगे जिससे ये आसानी से निकल जाए। गर्म में आप निकालोगे तो ये जाली में चिपका रहता है, अच्छे से निकलेगा नहीं। तो एक से दो मिनट रखने के बाद ये आराम से निकलने लग जाता है। अगर हाथ से नहीं निकल रहा है तो हल्का सा आप नाइफ़ की हेल्प से इसको निकालने की कोशिश करिए, ये आराम से निकल जाएगा। इस तरीके से दूसरा बैच भी मैंने जाली के ऊपर डाल लिया है और इसको स्टीम कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे सॉफ्ट ये बफौरी बनकर तैयार हुई है। इसको अब हम करेंगे थोड़ा सा फ्राई। तो यहाँ पर मैंने एक से दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल ले लिया है। ऑयल गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम हाफ टी स्पून मगरैल यानी कि कलौंजी डालेंगे। इससे जो बफौरी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। ज़ीरा या और चीज़ भी आप डाल सकते हो, बट मगरैल का जो टेस्ट है वो इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और अच्छे से बफौरी को इसमें डालकर मिक्स कर दिया है। यहाँ पर बफौरी में मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा सा नमक हल्का रखा था, तो मैं ऊपर से नमक ऐड कर रही हूँ। तो बस ये वन फोर्थ टी स्पून नमक मैंने और ऐड किया है और इसको हम थोड़ी देर थोड़ा सा करारा होने तक भून लेंगे और उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो हमारी बफौरी बिल्कुल अच्छे से भुनकर तैयार है और इसके ऊपर हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और बस इसको मिक्स करके हम सर्व कर देंगे। ये बिल्कुल ही खाने के लिए रेडी है। इसको आप किसी भी टाइम नाश्ते में खा सकते हो। बहुत ही जल्दी इससे पेट भी भरता है और दालें जैसे कि आपको पता है हाई इन प्रोटीन होती हैं तो बहुत ही हेल्दी होता है। बच्चों को, बड़ों को, सबको आप ये कभी भी दे सकते हो। बहुत ही फटाफट झट झटपट बन जाता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक take care and thank you for watching.